Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में Discuss करेंगे Separating Calorimeter के बारे में कि Separating Calorimeter क्या होता है, उसका यूज हम कहाँ करते हैं, उसका कंस्ट्रक्शन कैसे बना होता है और फाइनली जानेंगे उसका working, वो काम कैसे करता है। स्टूडेंट, अगर आप चैनल में नए आए हुए तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि नए नए टॉपिक को हर दिन Discuss करते रहता हूँ डिप्लोमा लेवल की। तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं क्या कि Separating Calorimeter क्या होता है। तो सेपरेटिंग कहने का मतलब है किसी चीज़ को अलग करना, और Calorimeter कहने का मतलब है कि एक ऐसा सिलेंड्रिकल आकार का ऑब्जेक्ट जो कॉपर का बना होता है और जो जब हीट जब फ्लो होती है तो केमिकल रिएक्शन के सहयोग से इसे मेजरमेंट कराया जाता है, उसी को यहाँ पर Calorimeter कहा जाता है। अगर आप Calorimeter के बारे में और भी जानना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, वहाँ जरूर जाके वीडियो को देखें कि Calorimeter क्या होता है और उसका किस तरह से working होता है। तो आपको ये वीडियो देखिएगा तो ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग होगा। तो चलिए हम अब समझते हैं कि Separating Calorimeter क्या होता है। मीन्स भाप और पानी को अलग अलग करना Calorimeter के सहयोग से, उसे हम लोग Separating Calorimeter कहते हैं। तो चलिए हम इसे एक्सप्लेनेशन के साथ समझते हैं कि Separating Calorimeter क्या होता है। देख सकते हैं यहाँ फर्स्ट पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि Separating calorimeter is a device, means means एक तरह का डिवाइस है जिसका यूज हम लोग करते हैं। It is use to determine the dryness fraction of steam by mechanically separating the water particle from the wet steam. Means कहने का मतलब है क्या, जो स्टीम है होती है, जो वेरी वेट स्टीम है, तो गीला भाप को मेजरमेंट करने के लिए इस Separating Calorimeter का यूज किया जाता है। मीन्स इसका कहने का मतलब है, नीचे के पॉइंट में मैंने लिख के बताई है कि इसका उपयोग गीला भाप से पानी के कणों को यांत्रिक रूप से अलग करना और भाप के सूखापन अंश को मापने के लिए किया जाता है। Separating Calorimeter एक तरह का ऐसा डिवाइस है, इंस्ट्रूमेंट है जिसका यूज हम लोग कहाँ करते हैं, जो गीला भाप होता है, जो गीला भाप और पानी के कण होते हैं उसे अलग करने में ये काम आता है। जो भाप के सूखा अंश को मापने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। तो चलिए हम इसका यूजेस के बारे में समझते हैं, आखिर में मेन इसका यूजेस क्या होती है। तो इसका यूज अगर हम बात करें तो इसका अधिकतर यूज एक्सपेरिमेंट के जगह पे यूज किया जाता है, जहाँ पे ये मेजरमेंट करता है गीले भाप से पानी को अलग करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। जो गीला भाप होती है, जो स्टीम होती है, जो वेरी वेट स्टीम, बहुत ज़्यादा जो गीला होती है भाप, उसी का पानी को अलग करने में ये काम आता है। चलिए हम इसका कंस्ट्रक्शन के बारे में समझते हैं, आखिर में Separating Calorimeter का किस तरह से कंस्ट्रक्शन होता है। देख सकते हैं ये जो डायग्राम नजर आ रही है ये Separating Calorimeter का डायग्राम है। तो चलिए हम इसका थोड़ा बारीकी से समझते हैं। तो सबसे पहले क्या होती है, यहाँ पे हम लोग Calorimeter का यूज करते हैं। मीन्स एक तरह का दो गो कंटेनर होती है। देख सकते हैं जो बड़ी वाले कंटेनर है इसे हम क्या बोलते हैं, एक तरह का बोलते हैं, मीन्स एक तरह की आउटर चैम्बर होता है और इसी के अंदर हम लोग एक इंटरनल चैम्बर का यूज किया जाता है। मीन्स एक तरह का कंटेनर होता है, देख सकते हैं छोटी सी आकार की है, तो इसे हम लोग इंटरनल चैम्बर कहते हैं। सप्लाई पाइप का यूज किया जाता है, मीन्स एक तरह का ऐसा पाइप जहाँ से हमें स्टीम मिले, तो मीन्स बॉयलर से हमें स्टीम मिलती है, जिसे गर्म करने के बाद हमें स्टीम मिलती है। तो हम जब इसे कनेक्ट करते हैं तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, मेन स्टीम सप्लाई पाइप। तो उसके बाद यहाँ हम कनेक्ट जैसे ही करते हैं तो यहाँ पे एक यहाँ पर कंट्रोल वाल्व का यूज करते हैं कि जो स्टीम हमारे जाए, उसे कंट्रोल कर सके, जो ये कंट्रोल वाल्व का यूज किया जाता है। जस्ट इसके आगे के हम आते हैं तो यहाँ पे एक सैम्पलिंग ट्यूब का यूज करते हैं, जो हमारा जो ये नज़र आ रही है आपको चैम्बर, तो इसमें कनेक्ट होती है, जिसे हम लोग सैम्पलिंग ट्यूब बोलेंगे। यहाँ से कनेक्ट करने के बाद ये जो मेरा इनर चैम्बर है इसके ऊपर हम लोग यहाँ पे परफोरेटेड कप ट्रे का यूज किया जाता है एक तरह का, और ये काम करता है, रोकने का काम करता है, मीन्स एक तरह का सेपरेटर से बोल सकते हैं। इसके बाद क्या होती है कि हम जो ये छोटी वाली इनर चैम्बर है इसे करते हैं क्या, एक तरह का यहाँ पे वाटर गेज का यूज किया जाता है, जो इसकी अंदर में जो वाटर है उसे उसे यहाँ गेज करके बताया, मीन्स एक तरह का उसे इंडिकेट करके बताया कि इसमें कितनी हद तक वाटर है, जो हमारा जो स्टीम के सहयोग से जो पानी इसमें जमा हुई है। और जस्ट इसके बगल में हम यहाँ का स्केल का यूज किया जाता है कि हमारे लेवल तक बताए कि हमारा जो वाटर है कितनी हद तक लेवल में है। और क्या करते हैं कि यहाँ से जैसे कि पाइप के थ्रू निकली है तो यहाँ हम एक ड्रेन वाल्व का यूज करते हैं कि जैसे कि ये पानी बहुत ज़्यादा यहाँ पर जमा हो जाती है ड्रॉपलेट करके स्टीम के पानी, तो हम इसे इसके सहयोग से पाइप के सहयोग से निकाल सकते हैं। और ये मेरी क्या है आउटलेट पाइप है जो ड्रेन का। क्या करते हैं, ये जो मेरे आउटर चेम्बर है तो आउटर चेम्बर में यहाँ पर जो प्रेशर कितनी आती है जो पाइप के थ्रू, तो हम यहाँ पे एक प्रेशर गेज का यूज करते हैं। तो ये मेरी क्या है प्रेशर गेज है। और जैसे हम इसके नीचे की ओर आते हैं तो क्या होती है, इसके नीचे का हम यूज करते हैं स्टीम आउटलेट पाइप, मीन्स यहाँ जो हमारी स्टीम निकली है, इसमें जो स्टीम आई है मेरे आउटर चेम्बर में, उन पाइप के थ्रू कितनी निकलेगी, तो इसे हम यहाँ से पाइप के थ्रू यहाँ से निकलेगी, इसे हम लोग स्टीम आउटलेट पाइप बोलेंगे। ये जो हमारा स्टीम है जो आउटलेट पाइप से यहाँ से स्टीम निकलती है, तो हम यहाँ इसे रखने के लिए यहाँ पे हम लोग स्टीम कंडेंसर चैम्बर का यूज करते हैं। एक तरह का चैम्बर होती है जिसे हम लोग बीवेल Calorimeter भी कह सकते हैं। जैसे इसके नीचे हम यहाँ यूज करते हैं क्या वेटिंग मशीन, इसमें जो भी स्टीम हमारा निकल के आए तो उसे वेट कर सके फाइनली रीडिंग के लिए, जहाँ हमें एक्सपेरिमेंट की जरूरत होती है। जब ये जो मेरा वेटिंग मशीन है इसे हम लोग रखने के लिए यहाँ पे एक स्टैंड का यूज करते हैं, मीन्स एक तरह का टेबल का यूज किया जाता है। तो इस तरह से इसकी पूरी तरह से कंस्ट्रक्शन बन जाती है Separating Calorimeter का तैयार। अब हम इसका समझते हैं working, आखिर में Separating Calorimeter का किस तरह से working होता है, आखिर किस तरह से गीले भाप से पानी को अलग करता है हमारा Separating Calorimeter. तो चलिए हम इसे थोड़ा समझते हैं। तो सबसे पहले क्या होती है, जैसे कि मेरा क्या है मेन स्टीम सप्लाई पाइप है, मीन्स एक तरह का इसे कनेक्ट होती है बॉयलर के साथ। जैसे ही बॉयलर, अब बॉयलर को जैसे हम हीट करते हैं तो वहाँ से जो स्टीम बन के आती है, तो ये मेरे मेन स्टीम हो गई, मीन्स यहाँ से स्टीम जाएगी। स्टीम यहाँ से जाने के बाद क्या होगी, ये जो हमारा कंट्रोल वाल्व है इसे ओपन करेंगे, जहाँ जितनी स्टीम की हमें जरूरत पड़ती है उतनी हम इसे ओपन करेंगे, तो यहाँ से स्टीम मेरे यहाँ से जाएगी। और जाने के बाद क्या होगी, ये मेरी जाएगी सैम्पलिंग ट्यूब के सहयोग से, और ये जो मेरी जाएगी आउटर चैम्बर में, आउटर चैम्बर में जाने के बाद इसी स्ट्राइक करेगी जो मेरा इनर चैम्बर है इसके ऊपर जो लगी हुई है परफोरेटेड ट्रे, इसके ऊपर स्ट्राइक करेगी एक फुल प्रेशर के साथ जो हमारा स्टीम यहाँ पर जा रही है। तो यहाँ जैसे स्ट्राइक करेगी तो क्या होगी, ये जो मेरा आउटर चैम्बर है ये पूरी तरह से पैक है, जिसके कारण क्या होगी, यहाँ जितनी भी मेरी स्टीम है यहाँ पे निकल जाएगी, ठीक है। हमारी स्टीम हमारा आउटर चैम्बर में जाएगी, यहाँ से निकल जाएगी। निकलने के बाद ये क्या करेगी, ये बिल्कुल हमारे आउटलेट पाइप के सहयोग से यहाँ पर स्टीम आउटलेट पाइप से नीचे से जाएगी और ये जो मेरा स्टीम कंडेंसिंग चैम्बर है यहाँ पर जाके स्टोरेज होने लगेगी। और एक समय ऐसा आएगी कि ज़्यादा बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो हम इसे जो स्टीम है यहाँ पे, ये स्टीम है, तो इसे हम लोग वेटिंग मशीन के सहयोग से यहाँ पे इसे मेजरमेंट करेंगे। जो मेरा सैम्पलिंग ट्यूब से यहाँ से जो मेरा स्टीम आ रही है वो स्ट्राइक कर रही है हमारा परफोरेटेड ट्रेप के ऊपर, तो यहाँ पे क्या होगी, कंटिन्यू ऐसा वर्क होता है तो क्या करती है मेरा सेपरेटर मीन्स एक तरह का परफोरेटेड ट्रे, तो इसमें क्या होती है स्टीम जमा हो जाती है। स्टीम जमा होने से क्या होती है, वो एक वाटर के फॉर्म में ले लेती है। वाटर का फॉर्म में लेती है तो ये जो मेरा सेपरेटर है मीन्स एक तरह का परफोरेटेड ट्रे है, तो इसके नीचे से पानी यहाँ पे ड्रॉपलेट होकर हमारा जो ये नज़र आ रही है इनर चैम्बर में यहाँ पे जमा होने लगती है, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही जमा होती है, ये जो मेरा लगी हुई क्या है वाटर गेज मीन्स एक तरह का वाटर लेवल इंडिकेटर है, तो ये इसकी यहाँ पे जाएगी, मीन्स यहाँ से जाएगी क्या सेपरेटेड मॉइस्चर इसे बोलते हैं, तो ये मॉइस्चर यहाँ पर जाएगी और यहाँ पे हमें वाटर गेज के सहयोग से मीन्स वाटर इंडिकेटर के सहयोग से यहाँ पे बताएगी कि इसमें कितनी हद तक पानी हमारे जमा हो गई, यहाँ कहीं फूल तो नहीं होगी, ये फूल हो जाएगी तो हमें इंडिकेट करेगी और स्केल में हमें बताएगी कि कितनी हद तक हमारा यहाँ पर वाटर जमा हो गई। और ज़्यादा जमा हो जाती है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर ड्रेन वाल्व को खोलते हैं और हमारा ड्रेन आउटलेट पाइप के सहयोग से ये पानी को यहाँ निकाल लेते हैं। ये जो मेरा यहाँ पर स्टीम जमा हो रही है स्टीम कंडेंसेशन चैम्बर में, तो यहाँ पर क्या हो रही है कि यहाँ पर पानी हो गई, यहाँ अलग हो गई पानी, और ये यहाँ पे हमें क्या जमा किए, यहाँ पे स्टीम को जमा किए, ये स्टीम है हमारा, और ये स्टीम मीन्स पूरे चैम्बर में यहाँ पर पड़ी हुई स्टीम है। और हमारे प्रेशर गेज के सहयोग से यहाँ जो स्टीम का जो प्रेशर है हमें यहाँ पे प्रेशर गेज के सहयोग से हमें बता रही कि आखिर में ये जो प्रेशर आ रही है ये हमारे आउटर चैम्बर में कितनी प्रेशर आ रही है, तो इतनी हद तक हमारे प्रेशर यहाँ पे बताएगी। तो इस तरह से हमने क्या किया यहाँ पे कि गीले भाप से पानी को अलग करने के लिए इसका उपयोग किए। यहाँ जो Separating Calorimeter का, यहाँ पानी अलग हो गई और जो हमारा स्टीम है हमारा यहाँ अलग हो गई, दोनों अलग अलग हो गई। तो इसी चीज़ का हम लोग यहाँ पे यूज किए और इसे एक्सपेरिमेंट में यूज किया जाता था। मुझे आशा है कि आप Separating Calorimeter के बारे में बढ़िया तरीके से समझ चुके होंगे। इसका अगर बेसिकली फॉर्मूला देखा जाए आखिर में किस तरह से निकाला जाता है, तो इसकी बेसिकली फॉर्मूला ये होती है। मुझे आशा है कि आप Separating Calorimeter के बारे में बढ़िया तरीके से समझ चुके होंगे। तो वीडियो देखेंगे थैंक यू। चैनल में नहीं आए तो चैनल को कल ही सब्सक्राइब। धन्यवाद।